नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है deep search 6। और इस 6 के अनुसार सर आज बात करते हैं सर पीएनबी यानी कि पंजाब नेशनल बैंक की। सर काफी पुराना सर ये बैंक है और इसके अंदर काफी लोगों ने संभावना तलाश करने की कोशिश भी कर रखी है। कुछ लोग इसके अंदर संभावना अच्छी तलाश करके बैठे हैं और तो कुछ लोग इसके अंदर संभावना तलाश करके थक कर एग्जिट करके भी बैठे हैं, क्योंकि शेयर काफी दिनों से सर ऊपर और नीचे करता ही रहता है और कितनी जल्दी ये फिर नीचे और कितनी जल्दी ऊपर आ जाता है और लोगों को लगता है कि इसके अंदर अब आगे जाकर संभावना नहीं है। काफी सवाल मेरे से आते हैं कि पीएनबी में मैं किस तरह से देखता हूं सर, तो सर मैं पीएनबी को उसके काम के प्रति और उसके अंदर जो जो चीजें हो रही हैं उसके प्रति ही देखता हूं। जैसे कि मैं सारे शेयरों में उनके काम का और उसमें न्यूज का इफेक्ट जो आ रहा है उसके प्रति देखता हूं। सबसे पहले आपको यह भी जानना जरूरी होगा कि PNB BANK जो है सर ये ऋण देने की वजह से थोड़ा लॉस में भी आ चुका है और काफी लोग इसके पैसे लेकर भाग भी चुके हैं। जैसे आपको पता है विजय माल्या, नीरव मोदी जैसे, मेहुल चौकसी जैसे इसके अंदर से ऋण लेके भाग चुके हैं। इन्हीं सभी की वजह से इस बैंक में आपको गिरावट के आसार कुछ सालों पहले देखने को मिले। लेकिन मैं आपको एक चीज और बता दूं, जैसे जैसे इसके अंदर वर्क हो रहा है और क्वार्टर बाय क्वार्टर ये प्रॉफिट दे रहा है और इस बार इसने जो प्रॉफिट दिया है अच्छा दिया है, लेकिन उसके बाद भी इसके शेयरों में वो तेजी देखने को आपको नहीं मिली है। सबसे पहले हम किसी भी बैंक को जब देखते हैं या किसी भी शेयरों को देखते हैं तो जब उसके अंदर प्रॉफिट आ जाता है तो अगले दिन से उसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग होना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, वो इसके अंदर भी हुई है। अगर इसका काम मजबूत है तो इसने प्रॉफिट दिया है तो इसका मतलब इसके अंदर हमें होल्ड करके रखना चाहिए। मेहुल चौकसी और विजय माल्या की यहां पर लाने की जो तैयारी है वो भी हो चुकी है और उनकी संपत्ति को जब्त करने के बाद जो धन निकलेगा वो भी बैंक में आना संभव है। सरकार ने बैड बैंक के लिए भी काम किया है जो बैंकों में आपको अच्छी तेजी लाकर दिखाएगा और सरकार ने मान लिया है कि कुछ जो लोन होते हैं वो वापस नहीं आएंगे, उसको बैड बैंक की श्रेणी में उन्होंने लाकर दिया है ताकि बैंक उसका कर्जा उतार कर अच्छा सा प्रोग्रेस की तरफ आगे बढ़े। सरकार ने बैंकों को आपस में मर्ज करने का जो फैसला किया है वो भी इसके अंदर हो चुका है, तो यानी कि अभी उसकी कार्रवाई पूर्णतया हो रही है और जैसे ही उनके कस्टमर भी इस बैंक रहे हैं और और ज्यादा जुड़ेंगे तो ये बैंक आपको और ज्यादा उन्नति करता हुआ दिखाई देगा। यानी कि सरकार का जो फैसला है सर मर्ज वाला, वो कहीं ना कहीं अच्छा साबित हुआ है, तभी जाकर बैंक ने इस क्वार्टर में अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को दिया है।
तो यानी कि जितने भी बैंकों में काम हो रहे हैं वो सब अच्छे के लिए हो रहे हैं, और अच्छे के लिए जब काम होते हैं तो फिर हमें उसके प्राइस में बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है कि उस सिचुएशन के अनुसार जो एक दो दिन या एक दो महीने में जो प्राइस होते हैं वो तो सर ऊपर नीचे होते रहते हैं, उस पर हमें ध्यान नहीं देना है, हमें ध्यान देना है इसके लॉन्ग टर्म के लिए। तो पंजाब नेशनल बैंक में सर मुझे अच्छी संभावना इसके काम के प्रति दिख रही है, तो मैं भी आपको कहना चाहूंगा कि आपको जो भी शेयरों में अच्छी संभावना दिखे तो सबसे पहले उसके काम को जरूर देखें और ये आपको अच्छी प्रोग्रेस करते हुए दिखाई देगा और जल्दी आपको अच्छे टारगेट भी ये दिखाने को तैयार हो रहा है। तो एसबीआई के साथ साथ बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ साथ पीएनबी पे भी आपको एक अच्छी नजर रखनी चाहिए और अच्छी संभावना के साथ इस बैंक में आपको उतरना चाहिए। हर वीडियो में आपको टारगेटों पे काम बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए कि थंबनेलों में घुसकर आप वीडियो देखते ही शेयरों को खरीदने बैठ जाएं और फिर उसके बाद वो शेयरों में कुछ भी ऐसा नहीं दिखे जिससे आपको उसके अंदर डर लगे, फिर आप उसके अंदर से निकल जाओ। तो समझिए सर, शेयरों की तेजी और शेयरों की गिरावट से शेयरों को मत पहचानिए, शेयरों के काम के प्रति ही पहचानिए। तो सर पंजाब नेशनल बैंक में अच्छी संभावना देखने को मिल रही है, वो मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। तो फिर मिलेंगे आपसे एक वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।
It's not a game, it's a rage thing.